नमस्कार आप देख रहे हैं Take India अब सवागत है आज हम आपको बताने जा रहे हैं एक ऐसे बिजनेस के बारे में जो एक लड़की ने करके दिखा दिया है कि कोई भी बिजनेस छोटा नहीं होता कोई भी बिजनेस को भी आप छोटा ना समझें एक ऐसा बिजनेस जो सब के लि लेगे एक लड़की जो पढ़ी लिखी है बीटक की हुई है और उसने अपने क्लिटिविटी का यूज़ करके और अपने जजबे का रुज़ करके लोग के परवाह किये बिना इस बिजनस सुरूर करती है और चाह जाती है तो दोस्तों आज मैं उसी के बारे बता रहा हूं क की एक ऐसे लड़की जिसको मश्रुम गर्द के नाम से भी जना जाता है दिब्या रावत की कहानी है जो आज लागों का बिनस कर रही है खूद की एक ऐसी कंपनी उसने खड़ा कर लिया है जो दूसरों के लिए प्रणा है आपके लिए हमारे लिए दूस्तों एरिकल्चर क इच्छेत्रे में लोग मोगे खुज रहे हैं और काम्यावी हांसिल कर रहे हैं सफालती के इसी कहानी उत्राखंड के लड़की की है जो गाउं की है जब छोड़कर सुरी किया था इसने कारवार उत्राखंड में मश्रूम लेड़ी के नाम से फेमस दिब्या रावत ने नो बैग मश्रूम प्रोड़क्शन का करवार शुरी किया आद दिब्या अपने करवार में सफलता पाने के साथ या रहने वाले की शानों के लिए प्रणा की स्रोथ हैं मश्रूम गल के नाम से फेमस दिब्या रावत मश्रूम गल के नाम से मश्रूर दिब्या रावत कंपनी क की मनेजिन डाक्टर है दिब्या ने बताया कि अमेटी मिस्ट्री नोड़ा से बी एस डावलू में उसक्षा और इसके बाद इगनुसे शोसल वर्क में मास्टर लिगी लेने के बाद शक्ति वाहिनी इंजीयो में कुछ दिनों तक जब भी किया अपना बीजनस उरुक करने के पहले डिपार्टमेंट ऑफ होटी कल्चर बागवानी जो होता है देरादुन से एक हफ्ते का मस्रूम प्रोडक्शन का ट्रेनिंग लिया दिब्या ने कहा कि हमने यहीं सिखा अपने पहले अपना काम खुद करो फिर दिशों को सिखो सिख दो किसानों को दिया सफर होने का मंत्र दिब्या ने सस्टमे में इस कारवारिक सुवात की जब किशान आलू 8-10 प्रतिक किलो की दर से बेच रहे थे दिब्या से प्रणा लेकर यहां के अधिकांश किशान आप मस्रूम का उत्पादन करके दिब्या से प्रणा लेकर यहां के अधिकांश किशान मस्रूम का उत्पादन कर रहे हैं और इसको दिब्या ने शिर्वाती सफल्दा के बाद 23 सितंबर 2013 को सोमय फूड प्राइवेट लिम्टेड नाम से एक कमपनी मनाई इसके बाद एक सोमय फूड नाम से ब्रांड का प पड़ती है लेकिन दिब्या ने इन धाचों में कुछ सकरात में बदलाव किये इसकी वजह से अब कोई भी 30 अरपिय का निवस्ट कर इस कारवार को सुरू कर सकता है इसके लिए दिब्या की कंपनी मदद करती है और ट्रेनिंग भी देती है प्रेक्टिकल ट्रेनिंग भी दिब्या की मश्रूम लेडी के नाम से मश्रूर देरादुन की छोटी कट काटी की दिब्या रावत अज बड़े-बड़े को बिश्नियस का हूना सिखा रही है दिब्या का घरना सिर्फ मश्रूम की प्रगोग शाला है बलकि सिखने वालों के लिए किसी उच्छ कोटी के स पर सक्ष caso सामाजिक डैत्यों के वो निभा रही है जिससे लोगों को लोग की जीवगा और रोजगार जिसे सामुज सामाजिक चुनोतियों का मुकाबला किया जा सके महलाओं को भी बनाया स्वालम्बी दिब्या ने मोत्रा मोत्रों वाला इस्टित अपने घर में स्वाब भी बनने की ओर हाथ बढ़ा है दीब्या रावत 35 से चाले डिग्री तपमान में मस्रूम का अत्पादन कर इच्छेत्रे में रजजगार की नहीं सम्धनाओं को जम दिया है जबकि आम धाना यहीं है कि मस्रूम उतपादन का उतपादन कम तपमान 20 से 22 में संभव है तो दोस् सचाले डिग्री रहते हैं जबकि उत्राखंड में यह टपमान काफ काई काफी कम होता है जो पहड़े ही लिस्टेसम जो में लोग जाते हैं करीम में गुमने के लिए तो यसा यह माला रहता है कि ठंडे प्रदस्वर में ही यह पॉशुबल है मस्रूम के लिए दोस्तों आ यहां इनके घर जो एड्रेस दिया है मैं वीडियो को दुबारा देखिए उसमें वीड्रेस मिल जाएगा आप नेट पर सर्च कर सकते हैं काफी फेमस नहीं है नेट पर सब सभी चीजी मिल जाएंगी इनके बारे में तो आज से चाहें तो आप ट्रेनिंग लेके अब मैं दूसर चाहता हम कोई भी आप विडियेस करें थोड़ा उसके बारे में नोरेज ले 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 नेट से सर्च कर लें और और भी गाइडाएंस लेने के बाद ही अफ्शूर करने की सी विडियेस को हमारा जितना गाइडेस है मैं दही राहूं आपको तो दोस्तों वीड बहुत खुश नशीफ समझेंगे की मेरे इस वीडियो से आपका जिन्दी आपकी जिन्दी बदल जाए तो दोस्तों फिर मिलते हैं अगरे वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार बाइबाइब